रिवर्स इंजीनियरिंग के बूते जीने वाला चाइना टेक्नोलॉजी वाइज एक दिन इतना आगे चले जाएगा, इस बात की कल्पना किसी ने नहीं की थी। मैं आपको बता दूं कि चाइना ने इस समय कैसा हथियार बना लिया है जो इतना ताकतवर है कि फाइटर एयरक्राफ्ट और मिसाइलों को तो आप छोड़ दीजिए, वो सीधे सैटेलाइट को मार गिरा सकता है केवल एक शॉट में। जी हाँ, चाइना ने कुछ इस तरह का हथियार इस बार बनाया है जो यकीनन भारत के लिए बहुत ज़्यादा दुखदाई साबित हो सकता है। ऐसी परिस्थिति में केवल और केवल भारत का Kali 5000 ही हमें बचा सकता है। तो आज हम लोग इसी मुद्दे के ऊपर बात करेंगे कि आखिर चाइना ने ये कौन सा हथियार बना लिया है और क्यों इसके जवाब में भारत को Kali 5000 फास्ट ट्रैक करना अनिवार्य हो गया है। आप बस इस वीडियो को एकदम एंड तक देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैं आपको सारी बातें पूरे इत्मीनान से बताने वाला हूं। दोस्तों, वैसे तो चाइना काफी समय से डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स के ऊपर काम कर रहा है। ये वेपन्स आप समझ सकते हैं कि फ्यूचरिस्टिक हथियार होंगे। अभी हमने कल ही बात की थी कि भारत की जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसे दुनिया का कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम रोक नहीं सकता। इवन अगर चाहे तो S-400 से भी उसे हम लोग नहीं रोक सकते। वैसे तो इस तरह की बातें की जाती है कि S-500 hypersonic missiles को भी रोक सकता है, साथ ही भारत में बनाए जा रहे BMD भी हाइपरसोनिक मिसाइल्स को रोक पाएगा। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर इस तरह की कोई चीज़ सही होते हुए मुझे तो एटलीस्ट नहीं दिखाई दे रही है। यानी ना तो BMD और ना ही S-400 आने वाले समय में हाइपरसोनिक मिसाइल्स को रोक पाएंगे। हाइपरसोनिक मिसाइल्स को केवल एक ही चीज़ से आप काउंटर कर सकते हैं और वो है खुद हाइपरसोनिक मिसाइल। आपको भी हाइपरसोनिक मिसाइल के जवाब में हाइपरसोनिक मिसाइल बनानी होगी ताकि आपका दुश्मन आपके ऊपर हाइपरसोनिक मिसाइल से अटैक करे ही ना, क्योंकि उसे पता है कि अगर हमने कर दिया उसके बाद इनका जो हाल होगा एग्जैक्टली वही हाल हमारा भी होगा। यानी इस तरह की फास्टेस्ट मिसाइल का आजकल कोई भी उपाय नहीं बचा है, इन्हें आप नहीं रोक सकते। लेकिन हमने कल एक और बात की थी कि आने वाले समय में कुछ ऐसे उपकरण या फिर काउंटर मेजर्स बनाए जा सकते हैं जिनके इस्तेमाल से हम लोग इस तरह की सुपरसोनिक मिसाइल या फिर हाइपरसोनिक मिसाइल्स को हवा में जैम कर दें या फिर इन्हें पूरी तरह से पिघलाकर हवा में ही नष्ट कर दें, जिसके लिए ज़रूरत पड़ेगी माइक्रोवेव हथियारों की या फिर लेजर वेपन्स की या फिर जिन्हें हम लोग डायरेक्ट एनर्जी वेपन कहते हैं, इस तरह के वेपन्स की। इनके अलावा इस तरह की मिसाइलों का कोई भी दूसरा काउंटर मेजर नहीं हो सकता। अभी दोस्तों एक बहुत ही सनसनीखेज दावा किया गया है ताइवान की तरफ से। वैसे ताइवान का ये दावा आप झूठा नहीं कह सकते क्योंकि इस तरह की डिवाइस पे चाइना काम कर रहा है, ये चाइना खुद कबूल चुका है। लेकिन चाइना इसे हथियार नहीं मानता, जिस तरह से भारत काली वेपन को अपना हथियार नहीं मानता और एक्चुअली वो इंडस्ट्रियल यूज के लिए बनाया गया था, लेकिन इन सबका इस्तेमाल हथियारों के तौर पर भी किया जा सकता है, ये बात हम जानते हैं। तो यहाँ पर ताइवान का ये कहना है कि चाइना ने जो लेजर वेपन बनाया है ये बहुत डेंजरस है। ये एक बार में 5 मेगावाट जितना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का तूफान जनरेट करता है और फिर ये दुश्मन के हथियार के ऊपर हमला करता है। तो सोचिए ये कितना ज़्यादा खतरनाक हो गया। यानी चाइना इसकी मदद से किसी भी एयरक्राफ्ट, किसी भी बड़े से बड़े जंगी जहाज, किसी भी मिसाइल, ड्रोन्स वगैरह को आसानी से खत्म कर सकता है। साथ ही इसके अटैक से बताया जा रहा है कि सैटेलाइट को भी चाइना नष्ट कर सकता है। वैसे सैटेलाइट को नष्ट करने के लिए डायरेक्ट पृथ्वी से अटैक नहीं किया जाएगा, इसके लिए ज़रूरी होगा कि चाइना एक सैटेलाइट में इस हथियार को इंटीग्रेट करके फिर उसे लॉन्च कर दे। उसके बाद चाइना का वो सैटेलाइट इसी हथियार की मदद से दुश्मन देशों के हथियार को न्यूट्रलाइज कर देगा। तो सोचिए ये तो कितना ज़्यादा खतरनाक हो गया। बताया जा रहा है कि ये इतनी एनर्जी जनरेट करता है कि बड़ी से बड़ी, मोटी से मोटी मेटेलिक चादर को भी ये पिघला देगा। तो इस तरह का कुछ वेपन बना रखा है चाइना ने। अभी दोस्तों आप जानते हैं कि अगर चाइना इस तरह का वेपन बनाएगा तो भारत के ऊपर इसका सीधा असर पड़ता है। तो इसके जवाब में भारत को भी कोई हथियार बनाना ही है। यहाँ पर हम लोग जरूर कह सकते हैं कि kali 5000 हो या फिर durga 2 हो, इस तरह के हथियारों के बारे में अक्सर सुनने के लिए मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपने एक चीज़ जरूर नोटिस की होगी कि जिस तरह से हमें एमका के ऊपर अपडेट मिलते हैं, तेजस मार्क 2 को लेकर अपडेट मिलते हैं, किसी मिसाइल के ऊपर अपडेट मिलते हैं, इस तरह के रेगुलर अपडेट इन वेपन से संबंधित हमें नहीं मिलते। अगर ये सीक्रेटली किए जा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं किए जा रहे हैं तो जल्दी इनके ऊपर काम करने की ज़रूरत हमें इस समय है, क्योंकि हमारे दुश्मन ऑलरेडी इस तरह के वेपन तैयार कर चुके हैं जिनका इस्तेमाल वो हमारे खिलाफ काउंटर मेजर के लिए और ऑफेंसिव हथियारों के तौर पर कर पाएंगे। क्योंकि आने वाले 15 से 20 सालों के बाद युद्ध लड़ने के तरीके पूरी तरह से बदल जाएंगे। आज के जो हथियार हैं जो कितने भी ताकतवर हो वो उस समय शायद काम नहीं देंगे। तो उस जमाने के साथ साथ हमें चलने के लिए इस तरह के हथियारों का डेवलपमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बाकी इस पूरे मुद्दे पर आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए।